तो चलो बच्चों इस क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। एक अच्छा सा क्वेश्चन है एच सी वर्मा का, और अच्छे से समझना, और ऐसे क्वेश्चन बेसिकली तुम्हें एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं। तो इसमें ये कह रहे हैं कि एक हम लोग के पास स्प्रिंग बैलेंस है, ठीक है। तो उस स्प्रिंग बैलेंस में अगर कोई स्प्रिंग बैलेंस है जो इक्वेटर पे है यार, तो पहले तो हम अर्थ बना लें यहाँ पे, ठीक है। ये रही हम लोग की अर्थ और ये रहा हम लोगों का इक्वेटर। तो ये वाली जो प्लेन है वो इक्वेटोरियल प्लेन है, ये वाली जो प्लेन है वो हम लोगों की इक्वेटोरियल प्लेन है। तो और ये वाली जो प्लेन है वो हमारी क्या है, पोल है, ये वाली लाइन। तो अगर कोई स्प्रिंग बैलेंस है, this is the spring balance, और स्प्रिंग बैलेंस से एक ब्लॉक अटैच है, दिस इज द ब्लॉक। अब तुम्हें ये बात समझना पड़ेगा कि अगर ये स्प्रिंग बैलेंस है और ये स्प्रिंग बैलेंस से एक ब्लॉक ब्लॉक अटैच है, तो स्प्रिंग का फोर्स के एक्स ऊपर लगेगा और उस प्लेस पे अगर ग्रेविटी जी है तो इस ब्लॉक का फ्री बॉडी डायग्राम बनाओगे तो एम जी नीचे लगेगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि इलोंगेशन कितना हो गया, इलोंगेशन हो गया इसमें के एक्स की जो वैल्यू है वो एम जी के इक्वल आ गई है, तो X will be M G upon K. तो this is the elongation in the spring and this will be due to the force acting by M G, ठीक है, वेट वेट की वजह से, जी की वजह से। तो अगर दो प्लेस पे, टू प्लेस पे कंपेयर करोगे, टू प्लेस पे कंपेयर करोगे तो x elongation will be same. अगर इलोंगेशन सेम होगा, if G will be same, G will be same, दो प्लेस पे एक्स की वैल्यू सेम होगी, बिकॉज एम अपान के क्या है, कांस्टेंट है, वो प्लेस वाइज वेरी नहीं करेगा, क्योंकि जी अगर सेम है तो ग्रेविटी, ये जो मास है वो भी सेम होगा और स्प्रिंग कांस्टेंट के। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर यहाँ पर ये इक्वेटर है, यहाँ पे इलोंगेशन जो है कुछ हो रहा है, तो कितने हाइट पर वही इलोंगेशन एक्स, एक्स का इलोंगेशन जो है वो इक्वेटर पे है, तो कितने, कितने हाइट पर जी की वैल्यू इलोंगेशन सेम होगा, तो कितने हाइट पे इलोंगेशन सेम होगा, तो जो वैल्यू जी, जी पे इक्वेटर पे है, कुछ हाइट पर, यहाँ से कुछ हाइट पर ए एच हाइट ऊपर चले जाओ पोल से, ये हाइट एच है, तो यहाँ पर अगर मैं जी की वैल्यू पोल पे अगर जी की वैल्यू सेम कर दूँ और यहाँ अपना स्प्रिंग बैलेंस लगाऊँ, यहाँ मैं स्प्रिंग बैलेंस लगाऊँ तो तुम देखोगे जी की वैल्यू सेम, आ, आ, हम मैं इक्वेट कर दूं, अगर जी की वैल्यू सेम कर दूं तो मेरी बात बन जाएगी यार, ठीक है। तो कुछ एच हाइट पर यहाँ से पोल पे चले जाओ और उसके बाद इक्वेट कर दो यार, कोई दिक्कत वाली परेशानी वाली बात नहीं है। यहाँ पर लगा दो स्प्रिंग बैलेंस और ये हाइट एच कैलकुलेट कर लो, ठीक है। तो यहाँ G at pole G at equator equate कर दो और वहाँ से एच की वैल्यू सेम आ जाएगी। तो जी एट इक्वेटर लिखो। तो चलो इसको आगे फर्दर सॉल्व करते हैं और देखते हैं हम लोग को क्या मिल जाता है। तो चलो लिखते हैं एट इक्वेटर। तो एट इक्वेटर पे अगर तुम देखोगे तो इक्वेटर वाली पे कहानी जी की वैल्यू एट इक्वेटर जो आती है वो आती है G minus R omega square cos square lambda. सबको पता है लैम्डा जीरो होता है एट इक्वेटर पे, तो लैम्डा की वैल्यू अगर जीरो होता है तो भाई जी कितनी हो जाएगी, तो लैम्डा की वैल्यू अगर जीरो होता है तो यहाँ से, अ, जी एट इक्वेटर आ जाएगा G minus R omega square, equation number first, ठीक है। पोल पे आ जाओ, एट पोल, पोल पे at some height, some height कुछ ऊपर चले जाओ पोल पे, ठीक है। तो कुछ ऊपर चले जाओ तो G at pole is equal to G minus R omega square cos square lambda, rotation consider हुआ, लैम्डा 90 है, ठीक है, पोल पे, तो G at pole is equal to G के इक्वल है, इक्वेशन नंबर 2। तो यहाँ से तो अगर हम बात करें तो ये जो जी ए रोटेशन की वजह से है, तो हमें रोटेशन की वजह से नहीं कंसीडर करना। बहुत सारे बच्चे ये रोटेशन वाला फार्मूला लगा देते हैं, लेकिन हमें जब कुछ ऊपर जाना है तो हमें एस्फेरिकल हाइट की वजह से कंसीडर करना है। तो रोटेशन की वजह से तो इतना होगा एट सम हाइट। अब कुछ हाइट पे जो जी की वैल्यू है, रोटेशन का तो इफेक्ट ही नहीं होता है, तो आप ये नहीं, ये नहीं भी करोगे तभी भी सवाल सॉल्व कर लोगे ये वाला स्टेप, बट मैं आपको समझाने के लिए कहा। तो जी एट पोल कुछ हाइट पे equal to G one minus two H upon R, binomial assumption वाला इक्वेशन लगा दें, this is the equation number 2। तो इसको हमें 2 लिखने की ज़रूरत नहीं है, तो ये 2। अब ये जो है G minus R omega square, G minus equate कर दो और यहाँ से हमें एच की वैल्यू आ जाएगी और वही हमें सोल्यूशन में मांग रहा है, ठीक है। तो जी एट पोल अगर इक्वल होगा जी एट इक्वेटर, तो elongation at pole is equal to equal होगा इलोंगेशन एट इक्वेटर, ठीक है। तो चलो जी एट पोल अगर देखोगे तो G one minus two H upon R का square is equal to G minus R omega square. तो यहाँ से अगर मैं इसको सॉल्व करूँगा तो देखो कितना आता है भाई। तो सोल्यूशन में अगर इसको सॉल्व करेंगे तो जी माइनस टू, अ, आ, ये स्क्वायर नहीं है, ये G minus two H G upon R is equal to G minus R omega square. तो ये जी ने ये जी को ख़त्म कर दिया, माइनस ने माइनस को ख़त्म कर दिया, तो यहाँ से जो एच की वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी R square omega square divided by is equal to two upon G. तो R square omega square two upon G, this is basically nothing, ये क्या है, वो वैल्यू है एच की। तो यही वो हाइट है जो हमें चाहिए था, बट अभी ये है, ये हाइट मैथमेटिकल में चाहिए, मतलब वैल्यू रखनी पड़ेगी हम सबको। तो चलो सबकी वैल्यू रख दो तो जो फार्मूला बनेगा वही हमारा सोल्यूशन में आएगा। तो अगर एच की वैल्यू रखो सबकी, रेडियस 6400 किलोमीटर 10 की पावर 3 मीटर बाई, और इसका स्क्वायर चढ़ेगा, omega is equal to two pi T, तो two pi three point one four और टाइम पीरियड अर्थ का 24 आवर, तो 3600 सेकेंड का square under root divided by divided by two और 9.8। तो ये पूरा सॉल्व कर लेना तो एच आ जाएगा अप्रोक्सीमेटली 10 किलोमीटर। तो 10 किलोमीटर पे इक्वेटर पे जाओगे तो जी की वैल्यू सेम होगी। मतलब ये, ये कहने का मतलब ये है कि रिजल्ट इज़ दैट कि अगर यहाँ पे रिजल्ट ये है कि अगर अर्थ है, ये अर्थ है, और अर्थ पे यहाँ पे ये जो इक्वेटर वाली लाइन है, ये इक्वेटर है, तो इक्वेटर वाली लाइन पे यहाँ पर, यहाँ पर जी की वैल्यू जितनी है, ठीक है, तो यहाँ से पोल पे थोड़ा सा ऊपर चले जाओ, तो पोल पे अगर ऊपर चले गए, ये जो पोल है ये यहाँ से यहाँ पे जी की वैल्यू, हाँ पोल है, पोल से ये वाली जो हाइट है, this height H is equal to ten kilometre, तो इस पॉइंट इस हाइट पे जी की वैल्यू जो है वो पोल पर जी की वैल्यू, जी की वैल्यू एट इक्वेटर के इक्वल होगी, ठीक है, और इक्वेटर पे जो थी वो यहाँ, तो this is the height, this is the final solution. और यहाँ पर अगर मैं स्प्रिंग रखूँगा तो इलोंगेशन सेम होगा। तो आई होप कि बेहतर तरीके से आपको क्लियर हो गया होगा और मज़ा आ गया होगा। तो आप मेरे चैनल के साथ बने रहो प्यारे बच्चों, और भी बहुत सारा वीडियो हम डाल रहे हैं, अपलोड कर रहे हैं। और बेसिकली देखो गूगल या यूट्यूब पे ऊपर में तुम सर्च कर सकते हो, तो जो सर्च करोगे तो तुम्हें एक अच्छा सा रिजल्ट जो दिखेगा उस रिजल्ट के हिसाब से, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो तुम्हें प्लेलिस्ट में जाके सर्च करने में दिक्कत होगी।